नमस्कार दोस्तों सुवगत करता हूं आपको दजीनियस एस्टेटी पर दोस्तों अपके लिए एंसे एई इसार सेंग रबूकर वीडियो लेकर आ रहा हूं उसमें आज है गुलाम वंस गुलाम वंस का फर्ष्ट को चैनल है गुलाम वंस के अस्थापना किसके दोरा की गई थी तो कुतुबदीन एबक के दोरा की थी 25 जुन 1226 में कुतुबदीन एबक का राज़ाने किसे घुषद किया था लहूर को में तूर्की राज़े के संस्थापक कुतिन एबक को माना ज governo कभा्त स्थापने की दोरा के नहीं कि अब्लेग और दोरा से ही सन्तुस्ट रहा थिया इबर हो उदारता था अत्यधिक दान देने के लिए कोलक्त दी लाक्स और सोरीली आबाज में कुरान पढ़ने कर नवाजा गया था बस juice of सुरुली आवाज में कुरान पढ़ने के करां एबक को किस उबादिस न वाजा गया कुरान क्वा निफ्ट है भारत के प्रत्म मस्जित कुबत उल इस्लाम के अस्थापना किसके दोरा की गयी थी कुदुबदीन एबक कुदुबदीन एबक ने सुभी संथ ख्वाजा कुटुब दिन बक्तियार काकी के नाम पर कुटुब मिनार का निर्मान प्रणाम करवाया था कुटुब दिन एवक की मिर्टु कब हुई थी वर्ष 1210 में चोगान खेलते समय घोरे से गिरने के करण हो था कुटुब दिन एवक की मिर्टु कैसे हुआ था चोगान खेलते समय घोरे से गिर कर 1210 में हुआ था निश्ट है कुटुब दिन एवक की मिर्टु के पाचात उसके पुत्र आराम सा को पदस्त कर गुलाम मंस का अगला सासक कौन बना इल्टुथ कुटुब दिन एवक की मिर्टु के पाचात उसके पूत्र आराम सा को पदस्त कर गुलाम मंस का अगला सासक कौन बना इल्टुथ सुल्तान बनने से पुर्वकीज प्रांत का सुब्यदार था बदाईय। दिल्ली सल्तरनत का वस्तविक सान साफक किसे मना जाता है तो इल्टुत्मीज को नेश्ट इल्टुत्मीज दिल्ली सल्तरनत का प्रसम सुल्तान था जिस ने दिल्ली को अपने राधानी बनाईता थ बगदाद के खलीफास सुल्तान के उपादी परतान की इलतुतमिस ने 40 योगी तुर्क गुलामों को मिला कर किस दल का गठन किया था तुर्का ने चहल गानी अर्था चालिस दल का मंगोल आकरमनकारी चंगेज खां भारत के उत्तर पहचिम सीमा पर किसके सासन काल में आया था इलतुतमिस ने भारत में इक्ता व्यवास्ता का प्रणब किये इक्ता एक अर्भी सब्दै जिसका अर्थ है भूमी को लेने वाले इक्ता इक्तदार कालाता है इस त्वित्तमिस ने भारत में इक्ता व्यवास्ता का प्रणब कि इक्ता एक अर्भी सब्दै जिसका अर्थ है भूमी को लेने वाले इक्तदार कालाते हैं रेक्षट है वर्ष 1226 में दिली सल्तरनित के गदी पर बैठने वाले प्रथम वह अंतिम मुसलिम महिरा ससका कौन रज्य के बिद्रोही अमीरों ने रज्य की हत्या करवा कर किसे दिल्ली सल्तरनित के गदी पर बेठाया था बाराम साह को रज्या सुल्तान बिद्रोही अमीरों ने रज्या के हंत्या करवा कर किसे दिली सल्तन के गधी पर बैठाया था बहराम साह को बहराम साह के कारेकाल में नायाव ए मुमालिकत पद का स्रिचन किया गया जिसमें संपुर्ण अधिकार नहीत होते थे इस पद पर सर्वतम इतिगीन को निवत किया गया था बहराम साह के कारेकाल में नायाव ए मुमालिकत पद का स्रिचन किया गया जिसमें संपुर्ण अधिकार नहीत होते थे इस पद पर सरपधम इतिगीन को निवत किया गया था दिली सल्तरन के किस सासक ने बलबन को नायाव ए ममालिकत पद पर निवत किया गया नासरुदिन महमुद ने सल्टें ना बलबन को उलूंग खानी के अपादी किसनए नासरुदिन महमुद ने दिली का सुल्तान बन्ने के परचात तुर्कान एच्याल गारमिको किसने समाप्त कर दिया था बलबन ने अल crashing सब्सक्राइब कर लबन के नीडीकन आशन कने ओलबन अब न्यवक selfish कि नीति का परन कने वाल सुल्तानल कौन था बल्बन नेक्टे बल्बन प्रसं सुल्तान था जिसने राजट्व की सिदान्थ का परत्यपादन किया उसकेर राजट्वको नियावद До खुदाई इस्वर द्वारा प्रदत तथा राजा को जिले इलाही इस्वर की छाय कहा बलबन पर्थम सुल्तान था जिसने राजत्व के सिधान्त का पर्तिपादन किया उचने राजत्व को नियावते खुदाई इसवर द्वरा प्रत था राजा को जीले इलाही इसवर की छाय कहा चिजदा एवं पैवोस प्रता को अपने दर्वान में प्रणाम करने वाला सुल्तान कौन था बलबन बलबन ने किस नाम से एक सन बिभाग के अस्थापना कि थी दिवाने अर्ज बलबन ने किस नाम से एक सन बिभाग के अस्थापना कि थी दिवाने अर्ज निश्ट कुछ ने गुलाम वन्स का अंधिम सासक कौन था समसेविदिन कौमियूट्स नसुदिन महमुद एक सांथ स्वभाव वाला व्यक्ति था यहांसकार सिराज ने इसे दिल्ली का आदम सुल दोस्तान कहा है दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्ता सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं दोस्तों नेच्ट वीडियो में थैंक्यू